गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हमने आगे के वीडियो में अर्धा पार्ट देखा और बाकी का पार्ट हम देखेंगे। मिथकों की दुनिया में इस सवाल का जवाब तलाश करने के से पहले एक नज़र कमज़ोर काया वाले उस व्यक्ति पर डाली चाहिए जिसे सालिम अली के नाम से जानते हैं। उम्र को सतीत तक पहुँचने में थोड़े ही दिन तो बचे रहे थे। संभव है लंबी यात्रा की थकान ने उनके शरीर को कमज़ोर कर दिया हो। कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी उनकी मौत का कारण बनी हो, लेकिन अंतिम समय तक मौत उनकी आँखों से वह रोशनी छीनने से सफल नहीं हुई जो पक्षियों की तलाश और उनकी हिजरत से प्रति समर्पित थी। सलीम अली की आँखों पर चढ़ी हुई दूरबीन उनकी मौत के बाद ही हो तो उतरती है। उन जैसा बर्ड वाचर शायद ही कोई हुआ हो, लेकिन कलांत एकांत क्षणों में सालिम अली बिना दूरबीन भी देखे गए। दूर क्षितिज की तक फैली ज़मीन और झुके आसमान को छूने वाली उनकी नज़रों में कुछ वैसा ही जादू था जो प्रकृति को अपने घेरे में बाँध लेता था। सालिम अली उन लोगों में थे जो प्रकृति के प्रभाव में आने की बजाय प्रकृति को अपने प्रभाव में लाने का कायल होते थे। उनके लिए प्रकृति में हर तरफ़ एक हंसती खेलती रहस्य भरी दुनिया परसती थी। यह दुनिया उन्होंने बड़ी मेहनत से अपने लिए गढ़ी थी। उनके गढ़ने में उनकी जीवन साथी तहमीना ने काफ़ी मदद पहुंचाई थी। तहमीना स्कूल के दिनों में उनकी सहपाठी रही थी। अपने लंबे रोमांचक जीवन में ढेर सारे अनुभवों के मालिक सालिम अली एक दिन केरल की साइलेंट वैली की रेगिस्तान हवा को झोंकों से बचाने का अनुरोध लेकर चौधरी चरण सिंह से मिलने मिले थे। प्रधानमंत्री चौधरी साहब गाँव की मिट्टी पर पड़ने वाली पानी की पहली बूंद का असर जानने वाले नेता थे। पर्यावरण के संभवित खतरों का जो चित्र शामिल सालिम अली ने अपने उनके सामने रखा था, उसने उनकी आँखों को नम्र कर दिया था। आज सालिम अली ने नहीं, चौधरी साहब भी थे, चौधरी साहब भी नहीं हैं। कौन बचा है अब सौदी माटी पर उगी फ़सलों के बीच एक नए भारत की नींव रखने का संकल्प लेगा? कौन बचा है जो अब हिमालय और लद्दाख की बर्फीली ज़मीन पर जीने वाले पक्षियों की वकालत करेगा? सालिम अली ने अपनी आत्मकथा का नाम रखा था फॉल ऑफ़ ए स्वर। मुझे याद आ गया, डी एच लॉरेंस की मौत के बाद लोगों ने उनकी पत्नी फिंटा लॉरेंस से अनुरोध किया था कि वह अपने पति के बारे में कुछ लिखे। फिंटा चाहती थी ढेर सारी बातें लॉरेंस के बारे में लिख सकती थी, लेकिन उनसे कहा, मेरे लिए लॉरेंस के बारे में कुछ लिखना असंभव सा है। मुझे महसूस होता है कि मेरी छत पर बैठने वाली गौरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें जानती हैं। मुझे भी ज़्यादा जानती थी। वो सचमुच इतना खुला खुला है और सदा दिल आदमी था। मुमकिन है लॉसरिंग मेरी रंगों में रंगी हुई मेरी हड्डियों में समाया है, लेकिन मेरे लिए कितना कठिन है उसके बारे में अपने अनुभवों को शब्दों का जमा जानना जानना। मुझे यकीन है कि मेरी छत पर बैठी गौरैया उनके बारे में और हमें दोनों ही के बारे में मुझे ज़्यादा जानकारी रखती थी। जटिल प्राणियों के लिए सालिम अली हमेशा एक पहेली बने रहेंगे। बचपन के दिनों में उनकी एरियंग से घायल होकर गिरने वाली नीलकंठ की वह गौरैया सारी ज़िंदगी उन्हें खोज के नए नए रास्तों की तरफ़ ले जाती रही थी। ज़िंदगी की ऊंचाइयों में उनका विश्वास एक क्षण के लिए भी डगमगाया नहीं। वो लॉसरिंग की तरह नर्सिंग ज़िंदगी की प्रतिरूप बन गए थे। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने के बजाय अथाह सागर बनकर उमड़े थे। जो लोग उनके भ्रमणशील स्वभाव और उनकी यात्रावली से परिचित हैं, उन्हें महसूस होता है कि वो आज भी पक्षियों के सुहाग राग में ही निकलते हैं और अब अभी गले लंबी दूरबीन टपकाए अपने खोजपूर्ण नतीजों के साथ लौट आए हैं। जब तक वो नहीं लौटते, क्या उन्हें गया हुआ मान लिया जाएगा? मेरी आँखें नम हैं, सालिम अली तुम लौटोगे ना? बच्चों, यहाँ पे ये पाठ समाप्त होता है। सभी अपनी नोटबुक में सद्य लिख देना। Thank you, धन्यवाद।